नमस्कार स्पिन नाइन न्यूस देख रहे हैं आप आरजिकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में एक ट्रेनी डॉक्टर सिरीप और हत्या के बाद ममताब एनरजी की सरकार फ़स चुकी है ममताब एनरजी की सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाई जा रहे हैं कानून विवस्था पर सवाल खड़ा किया जा रहा है और सीधे तोर पर ये कहा जा रहा है कि अब ममताब एनरजी को अपनी पद को त्याग देना चाहिए दरसल आपको बता दें कि आरजिकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में सुप्रीम कोट में बीते दिनों हूई सुनवाई के दौरान भी ममता बेनरजी की सरकार को कई बड़ी फटकार कोट की तरफ से भी लगे और कॉलकता पुलिस पर भी कई सवाल दागे गए आपको बता दें किस केस में ममता बेनरजी की सरकार और पुलिस की और से सबसे बड़ी गलती ये हुई कि घटना वाले दिन इसे आत्म हत्या करार दिया गया जबकि पोस्माटम रिपोर्ट से साफ हुआ कि डॉक्टर के साथ पहले रेप हुआ और उसके बाद उनके हत्या कर दी गई यही नहीं डॉक्टर के माता पिता को उनके बेटी का शव देखने के लिए अस्पताल में तीन घंटे तक इंतिजार करना पड़ा और जल्दबाजी में शव का अंतिम संसकार कराने का दवाव भी बनाया गया इतना ही नहीं मामले में पुलिस ने शुरू से लापरवाही की है सबसे पहले तो पीडित की डाइरी का एक पन्ना गायम मिला था जिससे यह आशंका जताई जा रही कि इसमें महत्पूर जानकारी हो सकती थी इसके लावा ममता बनेर जी की और से पीडित परिवार को 10 लाक रुपे का मौफज़ा दिया गया जिसके बाद पीडित के पिता ने इसे अपमान बताया ट्रेनी डॉक्तर से सेमिनार हॉल में रेप हुआ और वहीं मडर हुआ लेकिन घटना की कुछ समय बाद ही वहां चिनाई का काम शुरू कर दिया गया सेमिनार हॉल से सटे बातरूम की दिवार का एक हिस्सा भी तोड़ दिया गया इन कदमों से साफ है कि सबूतों को नस्ट करने की कोशिश की गई इस घटना के बाद आरजिकर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल संदीप घूष ने अपना पद भी छोड़ दिया लेकिन उनके खिलाफ कोई कारिवाही नहीं हुई सरकार ने सवाल करने के जगा उनकी पोस्टिंग कॉलकत्ता के नैशनल मेडिकल कॉलेज में सीनियर पोस्ट पर कर दी सबसे पहले घोष ने इसे अत्मत्या करार दिया था इस घटना के विरोध में जब डॉक्टर और अन्य लोग 14 अगस्त की रात कॉलकता में प्रदशन कर रहे थे तब आरजी कर मेडिकल कॉलेज में भीर घुसी और तोड़ फोड के घटना को अन्जाम दिया गया इस मामले में पोलिस कारवाही करने की जगा चुपचाप भीर को देखती रही और उसे तोड़ फोड करने दिया गया आखरी सवाल यहाँ पर यह खड़ा होता हो नजर आया कि ममताविनजी सरकार ने आलोचनाओं के बीच भी एक बड़ी गलती की इस मामले को लेकर पोलिस और सरकार पर सवाल उठाने वाले लोगों पर कारवाही होने लगी मीडिया और शोशल मीडिया पर उठ रहे सवालों को दबाने का प्रियास किया गया आपको बता दे यह रिपूर्ट के अनुसार पश्चिम बंगाल और अन्य राज्यों से कुल 280 लोगों को नोटिस जारी किये गए और कुछ लोगों को गिरफतार भी किया गया अब सुप्रिम कूट की तरफ से फटकार लगी है ममतब एनरजी की सरकार को अब इस बीच में ममतब एनरजी को लेकर ये भी दवाब बनाने की कोशिश की जा रही है कि वो अपना पद छोड़ दे इस पूरे मामले पर अब देखा जाए तो अन्य राजियों में भी विरोध प्रदर्शन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है इनसाफ की मांग की जा रही है अब देखना होगा कि ये मामला कहां तक बढ़ता है